Hi guys, welcome to Study Couch. तो आज हम बात करेंगे January 2021 से रिलेटेड टॉप 50 current affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, जो कि एज ऑलवेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आप सबके लिए अवेलेबल होंगे। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप लोग वहां से जाके इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, so let's start. तो फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, जिसमें बेसिकली पद्म अवार्ड्स के बारे में पूछा गया है कि 2021 में कितने पद्म अवार्ड्स देने की अनाउंसमेंट की गई है। तो अभी रिसेंटली 26 January 2021 को, यानी कि रिपब्लिक डे या फिर जिसको गणतंत्र दिवस बोलते हैं, उस दिन जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है उनके द्वारा टोटल 119 पद्म अवार्ड्स को कन्फर्ट किया गया था, अप्रूवल उनको दिया गया है, जिसमें सात जो हैं वो पद्म भूषण के सॉरी पद्म विभूषण के अवार्ड्स हैं, दस पद्म भूषण के अवार्ड्स हैं और बाकी जो 102 हैं वो पद्मश्री के अवार्ड्स दिए जाएंगे। और अगर हम उनको लास्ट ईयर के साथ कंपेयर करें तो 2020 में जो टोटल अवार्ड्स दिए गए थे पद्म अवार्ड्स, चाहे वो पद्म विभूषण हो, पद्म भूषण हो या पद्मश्री हो, टोटल 141 दिए गए थे, बट 2021 में इनको घटाकर 119 तक कर दिया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली स्पेस एक्स जो कि इलॉन मस्क की कंपनी है उसके बारे में पूछा गया कि 2021 में 24 जनवरी को 24 जनवरी को जो स्पेस एक्स है उसके द्वारा वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट किया गया एक रॉकेट से बहुत सारी सैटेलाइट लॉन्च करने का। तो यहाँ पे टोटल उसके द्वारा कितनी सैटेलाइट लॉन्च की गई थी? तो स्पेस एक्स का जो रॉकेट है जिसका नाम है फाल्कन 9, उसकी हेल्प से टोटल 143 143 सैटेलाइट्स को एक साथ लॉन्च करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली एपीएपी के बारे में पूछा गया है, जिसको कि Asia protected areas partnership agreement के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे बेसिकली ये पूछा गया है कि अभी रिसेंटली इंडिया जो है किस कंट्री को रिप्लेस करके जो एशिया प्रोटेक्टेड एरियाज पार्टनरशिप है उसको को चेयर करेगा। तो नवंबर 2020 तक जो साउथ कोरिया थी उसके द्वारा को चेयर किया जा रहा था एशिया प्रोटेक्टेड एरियाज पार्टनरशिप को, बट उसके बाद में उसका पीरियड ख़त्म होने के बाद में इंडिया के द्वारा अगले तीन साल के लिए को चेयर किया जाएगा एपीएपी को। तो बेसिकली यहाँ पे साउथ कोरिया को रिप्लेस किया गया इंडिया के द्वारा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें बेसिकली एक अभी रिसेंटली एक शॉकिंग डिस्कवरी के बारे में पूछा गया कि अभी रिसेंटली जो आइसक्रीम के सैंपल्स है उन सबको भी कोरोना वायरस से पॉजिटिव पाया गया है। तो ये किस कंट्री में पाया गया है? तो अभी रिसेंटली जो चाइना है उसका जो ईस्टर्न एरिया है वहाँ पे एक शॉकिंग डिस्कवरी की गई, जो कोरोना वायरस है वो आइसक्रीम में भी डिटेक्ट किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इसमें बेसिकली ये पूछा गया कि इंडियन एम्बेसी के द्वारा अभी रिसेंटली जितनी भी उसकी कॉन्सुलर सर्विसेज थी किसी कंट्री में दी जाती थी उन सबको 20 फरवरी तक सस्पेंड किया गया। तो यहाँ पे किस कंट्री के लिए जो सर्विसेज दी जाती थी जिनको कि 20 फरवरी तक सस्पेंड किया गया। तो अभी रिसेंटली हुआ क्या कि जो यूनाइटेड किंगडम है वहाँ पे जो कोविड नाइन्टीन का एक नया वेरिएंट काफ़ी तेज़ी से स्प्रेड हो रहा था, तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए इंडियन एम्बेसी जो है उसके द्वारा उसकी पूरी कॉन्सुलर सर्विसेज जो थी उन सबको 20 फरवरी 2021 तक के लिए सस्पेंड किया गया है यूनाइटेड किंगडम में। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बेसिकली ग्रैमी अवार्ड्स के बारे में पूछा गया कि 2021 में जो ग्रैमी अवार्ड्स होंगे जो कि सिक्सटी थर्ड एनुअली होने वाले ग्रैमी अवार्ड्स होंगे, इनको कब प्रेजेंट किया जाएगा। तो बेसिकली सिक्सटी थर्ड जो एनुअल ग्रैमी अवार्ड्स होने वाले थे वो थर्टी फर्स्ट जनवरी 2021 को होने वाले थे, बट जो कोविड नाइन्टीन का स्प्रेड होने की वजह से इसको डिले किया गया है और इसका जो अब होगा वो बेसिकली 14 मार्च 2021 को, 14 मार्च को ये अवार्ड्स प्रेजेंट किए जाएंगे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो जिसमें बेसिकली ये पूछा गया कि अभी रिसेंटली किस कंट्री के प्राइम मिनिस्टर को उसकी रूलिंग पार्टी से ही एक्सपेल किया गया, उसकी रूलिंग पार्टी से उसको निकाल दिया गया है। तो नेपाल के जो अभी प्राइम मिनिस्टर हैं के पी शर्मा ओली, उनको बेसिकली उनकी जो खुद की रूलिंग पार्टी जिसका नाम है N P C, sorry N C P, मतलब नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी, उससे ही उनको एक्सपेल किया गया है। उनका जो डिसीजन था कि पार्लियामेंट को डिसॉल्व किया जाए, तो उस डिसीजन के ऊपर ही जो नेपाल के प्राइम मिनिस्टर के पी शर्मा ओली, उनको उनकी जो नेशनल कम्युनिस्ट पार्टी है उससे 24 जनवरी 2021 को एक्सपेल किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें जिसमें बेसिकली ये पूछा गया कि इस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा भी रिसेंटली अनाउंसमेंट की गई कि जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट होगा जो कि 2023, 2023 तक कंप्लीट किया जाएगा, इसको इनिशिएट करने का जो स्टेप है किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया है। तो अभी रिसेंटली हुआ क्या, जो मध्य प्रदेश के रिन्यूएबल एनर्जी मिनिस्टर हैं जिनका नाम है हरदीप सिंह डांग, उनके द्वारा ये रिसेंटली अनाउंसमेंट की गई कि जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट सोलर एनर्जी का प्रोजेक्ट होगा जिसकी टोटल कैपेसिटी 600 मेगावाट की होगी, इसको बेसिकली ओमकारेश्वर डैम जो कि नर्मदा रिवर पर है वहाँ पे इसको कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, जो कि 2022-23 तक कंप्लीट हो पाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया कि अभी रिसेंटली एक कंट्री है जिसके द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई जो वर्ल्ड की फर्स्ट वुडन सैटेलाइट होंगी, मतलब वर्ल्ड की जो फर्स्ट लकड़ी की सैटेलाइट्स होंगी उन सबको उस कंट्री के द्वारा प्रिपेयर किया जा रहा है, और जिससे कि जो स्पेस डेब्रिस जिसको हम बोलते हैं, स्पेस जंक भी कभी कभी उसको रेफर किया जाता है, उसको रिड्यूस किया जा सके। तो अभी रिसेंटली जो जापान की एक कंपनी है और उसके साथ साथ क्योटो यूनिवर्सिटी जो है जापान की, उन दोनों के द्वारा कोलेब्रेशन किया गया और उनके द्वारा ये स्टेप स्टार्ट की गई जो वर्ल्ड की फर्स्ट वुडन सैटेलाइट है उसको 2023 2023 तक डेवलप किया जाए। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी, जापान के द्वारा ये स्टेप ली गई है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया है कि जो यूएसए है, यूनाइटेड स्टेट, उसके द्वारा अभी रिसेंटली एक कंट्री को रीडेजिग्नेट किया गया है as state sponsor of terrorism. तो ये जो स्टेप थी 11 जनवरी 2021 को यूएसए के द्वारा ली गई थी। जो क्यूबा है उसको स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म की लिस्ट में या फिर उसको रीडेजिग्नेट किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली इंडिया का जो इनोवेशन इंडेक्स है 2020 के लिए जो अभी रिसेंटली रिलीज किया गया है, उसमें ये पूछा गया कि उस इंडेक्स में किस स्टेट के द्वारा, किस राज्य के द्वारा जो मेजर स्टेट्स की कैटेगरी है उसमें टॉप किया गया। तो कर्नाटक के द्वारा 2020 के लिए जो नीति आयोग के द्वारा 20 जनवरी 2021 को ये इंडेक्स रिलीज किया गया था, जिसको कि इंडिया इनोवेशन इंडेक्स बोलते हैं। इसमें जो मेजर स्टेट्स की कैटेगरी है उसमें टॉप पोजीशन हासिल की गई है कर्नाटक के द्वारा, जिसका स्कोर था 42.5। उसके बाद सेकंड नंबर पे है महाराष्ट्र, जिसका स्कोर 38 रहा। थर्ड नंबर पे तमिलनाडु, जिसका स्कोर 37.91 रहा था। और इस इंडेक्स में लास्ट रैंक दी गई थी बिहार को। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया जो इंडिया की फर्स्ट इंडिजीनियसली डेवलप्ड, मतलब खुद से ही डेवलप की गई एक नाइन एम एम की मशीन पिस्टल बनाई गई है। तो ये बेसिकली इंडियन आर्मी के द्वारा तो डेवलप की गई है, बट यहाँ पे इंडियन आर्मी के द्वारा किसके साथ में, चाहे वो डीआरडीओ है, एचएएल है, महिंद्रा है या फिर टाटा एडवांस सिस्टम, इनमें से किसके द्वारा जो कोलेब्रेशन करके इस नाइन एम एम की जो मशीन पिस्टल है इसको डेवलप किया गया है। तो जो 14 जनवरी 2021 को जो डिफेंस मिनिस्ट्री है उसके द्वारा ये इन्फॉर्मेशन दी गई कि इंडियन आर्मी और जो डीआरडीओ है, जिसको कि defence research and development organisation बोलते हैं, उन दोनों ने कोलेब्रेशन करके जॉइंटली एक नाइन एम एम की मशीन पिस्टल को डेवलप किया है, जो कि इंडिया की फर्स्ट इंडिजिनसली मशीन पिस्टल है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए, डीआरडीओ।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली ये पूछा गया कि जो नेशनल यूथ डे है, जिसको कि राष्ट्रीय युवा दिवस भी बोला जाता है, वो हर साल कब ऑब्जर्व किया जाता है। तो जैसे कि 2021 में 12 जनवरी 2021 को नेशनल यूथ डे ऑब्जर्व किया गया था। तो हर साल जो स्वामी विवेकानंद जी हैं उनकी बर्थ एनिवर्सरी को ऑनर करने के लिए 12 जनवरी को जो नेशनल यूथ डे या राष्ट्रीय युवा दिवस है उसको सेलिब्रेट किया जाता है या ऑब्जर्व किया जाता है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली ये पूछा गया कि एक रेयर मेटल है जिसको कि वेनेडियम के नाम से जाना जाता है, अभी रिसेंटली उसको किस स्टेट में डिस्कवर किया गया। तो अभी रिसेंटली जो जीएसआई है, जिसको कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया बोलते हैं, उसके द्वारा जो वेनेडियम है उसकी काफ़ी कंसंट्रेशन को अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है पापम पारे डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे डिस्कवर किया गया है। यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया जो यूएस के प्रेसिडेंट हैं, अब तक कितने यूएस के प्रेसिडेंट को इम्पीचमेंट के थ्रू उनके ऑफिस से हटाया गया है। तो अभी तक तो किसी को भी नहीं हटाया गया है, बट वैसे अभी तक तीन जो प्रेसिडेंट है उन पे इम्पीचमेंट उन पे लगाई गई है। जैसे पहले हैं एंड्रू जॉनसन, दूसरे हैं बिल क्लिंटन और तीसरे मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप। तो अभी रिसेंटली हुआ क्या, थर्टीन जनवरी 2021 को जो यूएस के प्रेसिडेंट मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप थे, तो उस टाइम पे जो यूएस का डेमोक्रेट हाउस है उसके द्वारा उनको इम्पीच करने के लिए वोटिंग प्लानिंग की गई थी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली ये पूछा गया कि गुजरात की जो स्टेट गवर्नमेंट है अभी रिसेंटली उसने एक फ्रूट का नाम चेंज करके कमलम रखा गया है, तो यहाँ पे किस फ्रूट का नाम चेंज किया गया है। तो अभी रिसेंटली गुजरात की स्टेट गवर्नमेंट है उसके द्वारा जो ड्रैगन फ्रूट्स होते हैं उनका नाम बदलकर कमलम नाम रखा गया है। कमलम जिसका मतलब होता है लोटस, और ये जो कमलम है ये बेसिकली एक संस्कृत वर्ड है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इसमें बेसिकली जो पद्म अवार्ड 2021 में दिए जाएंगे उनके बारे में पूछा गया कि पोस्ट थॉमसली मरणोपरांत कितने लोगों को 2021 में पद्म अवार्ड्स की अनाउंसमेंट की गई। तो टोटल वैसे देखा जाए तो 10 लोग तो ऐसे फॉरेन कैटेगरी में, मतलब चाहे वो एनआरआई हो या फिर पीआई हो या फिर ओसीआई के कैटेगरी में हो, 10 लोग तो ऐसे हैं फॉरनर्स हैं जिनको कि पद्म अवार्ड 2021 में दिया जाएगा। एक ट्रांसजेंडर अवार्डी भी है और उनके अलावा 16 लोग ऐसे हैं जिनको पोस्ट थॉमसली जो पद्म अवार्ड्स हैं वो 2021 में दिए जाएंगे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया जो फॉस्टिन आर्चेस टोडेरो जो है उनको अभी रिसेंटली किस कंट्री के प्रेसिडेंट के रूप में री इलेक्ट किया गया है। तो अभी रिसेंटली 4 जनवरी 2021 को जो वोटिंग हुई थी एक कंट्री में जिसका नाम है सी ए आर, जो कि एक अफ्रीकन कंट्री है जिसकी फुल फॉर्म है सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक, उस कंट्री के प्रेसिडेंट के रूप में उनको 53% की मेजोरिटी के साथ में चूज किया गया, री इलेक्ट किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये पूछा गया जो फाइनेंशियल ईयर 2021 की होगी उसके लिए इंडिया की जीडीपी जो है उसमें कितने परसेंट की कॉन्ट्रैक्शन को एक्सपेक्ट किया गया है, कितने परसेंट की कॉन्ट्रैक्शन का एक्सेप्शन है वहाँ पे। तो अभी रिसेंटली इंडियन इकोनॉमी जो है उसके कॉन्ट्रैक्शन के बारे में बताया गया जो करंट फिस्कल ईयर है उसके लिए बेसिकली जो 2021 की फिस्कल ईयर है उसके लिए 7.7% की जो कंट्रैक्शन है या फिर गिरावट जो है उसकी उम्मीद रख बताई गई है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। और ये जो एक्सपेक्टेशंस रखी गई हैं या फिर जो ये बताया गया है ये बेसिकली एनएसओ जिसको कि नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिसर बोलते हैं उसके द्वारा ये अजम्पशंस किए गए, प्रेडिक्शंस बेसिकली किए गए हैं। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली ये पूछा गया कि जो अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं ऑनरेबल नरेंद्र मोदी, उनके द्वारा एक कॉरिडोर जो कि डब्ल्यू डी एफ सी मतलब वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर जो है एक अब रेवाड़ी से मदार का जो कॉरिडोर है उसको इनोग्रेट किया गया था। तो ये जो रेवाड़ी से मदार का तक का कॉरिडोर है ये किन दो स्टेट्स को कनेक्ट करता है? तो ये बेसिकली जब इस जनवरी के स्टार्टिंग में ये इनॉग्रेशन किया गया था तो ये हरियाणा का एक जगह है जिसको कि रेवाड़ी बोला जाता है और राजस्थान में अजमेर डिस्ट्रिक्ट के पास में है मदार। इन दोनों स्टेट्स को कनेक्ट करने के लिए कॉरिडोर बनाया गया जिसको कि रेवाड़ी मदार कॉरिडोर सेक्शन के नाम से जाना जाता है और उसको ही रिसेंटली इनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया था। तो बेसिकली हरियाणा और राजस्थान को रिकनेक्ट करने के लिए इस कॉरिडोर को बनाया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ए I F F जिसको कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन बोलते हैं उसके बारे में पूछा गया है कि अभी रिसेंटली किन को जो ए I F F है उसके फर्स्ट डिप्टी जनरल सेक्रेटरी के रूप में अपॉइंट किया गया। तो फॉर्मर इंडियन फुटबॉलर है जिनका नाम है अभिषेक यादव और उनको रिसेंटली जो फर्स्ट डिप्टी जनरल सेक्रेटरी के रूप में ए I F F के जो फर्स्ट डिप्टी जनरल सेक्रेटरी उसके रूप में अपॉइंट किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे बेसिकली ये पूछा गया जो कृषि संजीवनी वैन्स जो हैं अभी रिसेंटली किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा इनको स्टार्ट किया गया है। इनका मेन मकसद ये है कि जैसे सॉइल वगैरह जो है या फिर वाटर वगैरह जो है उन सबको टेस्ट किया जा सके इन कृषि संजीवनी वैन्स की हेल्प से। तो अभी रिसेंटली जो कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर हैं मिस्टर बी एस येडियुरप्पा, उनके द्वारा 40 कृषि संजीवनी वैन्स को बेंगलुरु में स्टार्ट किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी, कर्नाटक के द्वारा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे पूछा गया कि जो अरूप कुमार गोस्वामी हैं अभी रिसेंटली किस स्टेट के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के रूप में उनके द्वारा शपथ ली गई है। तो अभी जो एक गवर्नर है जिनका नाम है विश्वभूषण हरिचंदन, उनके द्वारा बेसिकली जो आंध्र प्रदेश के जो हाई कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस के रूप में अरूप कुमार गोस्वामी को विजयवाड़ा में शपथ दिलाई गई थी। और जो विश्वभूषण हरिचंदन है ये भी आंध्र प्रदेश के ही गवर्नर हैं। तो बेसिकली आंध्र प्रदेश के जो हाई कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस के रूप में जो अरूप कुमार गोस्वामी है उनके द्वारा रिसेंटली शपथ ली गई थी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि नीति आयोग के द्वारा जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स की रैंक रिलीज की गई है उस लिस्ट में किस डिस्ट्रिक्ट के द्वारा टॉप पोजीशन हासिल की गई है। जो इंडियन गवर्नमेंट का एक थिंक टैंक है जिसको कि नीति आयोग के नाम से जाना जाता है, उसके द्वारा भी रिसेंटली जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स की लिस्ट थी उसको रिलीज किया गया था, जिसमें झारखंड का एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है रामगढ़, उस डिस्ट्रिक्ट के द्वारा टॉप पोजीशन हासिल की गई है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली ये पूछा गया जो काराकल है, ठीक है, उसको अभी रिसेंटली जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज है उसकी लिस्ट में ऐड किया गया है। तो ये जो काराकल है मेनली कहाँ पे पाया जाता है इंडिया में? तो इंडिया में जो काराकल है ये बेसिकली दो रीजन्स में, राजस्थान और गुजरात का जो रीजन है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ये पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो ए भी सही हो जाएगा और बी भी सही हो जाएगा। So our correct answer will be D, both A and B. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि जो मेंस का जो टेस्ट मैच होता है उसको ऑफिशिएट करने के लिए फर्स्ट वुमन एम्पायर कौन बनी है। तो क्लेयर पोलोसक जो हैं, जो कि बेसिकली एक ऑस्ट्रेलियन एम्पायर हैं, वो फर्स्ट एवर वुमन बनी है जिनके द्वारा मेंस का टेस्ट मैच जो है उसको ऑफिशिएट किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे कि मिस्टर शिंजो आबे, बेले मुलाप्पा हेगड़े, माता बी मंजमा जोगती और श्री नरेंद्र सिंह कपानी। तो इनमें से किसको 2021 के लिए पद्म विभूषण का अवार्ड नहीं दिया गया है? तो जो श्री शिंजो आबे हैं, जो कि जापान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको भी पद्म विभूषण का अवार्ड 2021 के लिए अवार्ड किया गया है। उसके अलावा जैसे कि बेली मोनप्पा हेगड़े हैं, जिनको मेडिसिन के फील्ड में पद्म विभूषण का अवार्ड 2021 के लिए दिया गया है। और श्री नरेंद्र सिंह कपानी जो है उनको भी post थॉमसली साइंस एंड इंजीनियरिंग के फील्ड में पद्म विभूषण का अवार्ड अनाउंस किया गया है। बट जो माता बी मंजमा जोगती हैं, जो कि एक ट्रांसजेंडर फोक आर्टिस्ट हैं, ये ही वो ट्रांसजेंडर हैं जिनको 2021 में पद्म अवार्ड्स दिया गया है और इनको बेसिकली पद्म विभूषण ना देके पद्मश्री अवार्ड दिया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें बेसिकली आईपीपीबी यानी कि जिसको इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक बोलते हैं, उसके एमडी और सीईओ के बारे में पूछा गया है कि अभी रिसेंटली किन के द्वारा एमडी और सीईओ के रूप में जो पोस्ट है वो टेक ओवर की गई। तो बेसिकली जे वेंकट रमू जो है उनके द्वारा नए मैनेजिंग डायरेक्टर जिसको एमडी बोलते हैं, सीईओ यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के बनेंगे, उनके द्वारा ये चार्जेस लिए गए हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, किस स्टेट के द्वारा अभी रिसेंटली जो इंडिया का first solar electric ro ro service होगी उसको अनाउंसमेंट की गई है। तो ये बेसिकली अनाउंसमेंट की गई थी केरला के द्वारा। जो केरला के गवर्नर है जिनका नाम है आरिफ मोहम्मद खान, उनके द्वारा रिसेंटली असेंबली में अनाउंसमेंट की गई जो इंडिया का first solar electric roro service होगी उसको 2021-22 की ईयर में लॉन्च किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि नासा के द्वारा अभी रिसेंटली किस गैलेक्सी के क्लस्टर की इमेज को रिलीज किया गया है। नासा यानी कि National Aeronautics and Space Administration जो है उसके द्वारा 19 जनवरी 2021 को जो एक मैसिव गैलेक्सी क्लस्टर जिसको कि एबेल 370 के नाम से जाना जाता है उसको जो इमेज है उसको रिसेंटली रिलीज किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे पूछा गया कि अभी रिसेंटली जो डीआरडीओ है और सीआरपीएफ जो है उन दोनों के द्वारा बाइक एम्बुलेंस को लॉन्च किया गया है। तो ये जो बाइक एम्बुलेंस है इसका क्या नाम रखा गया है? तो बेसिकली डीआरडीओ और सीआरपीएफ यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स जो है उन दोनों के द्वारा 18 जनवरी 2021 को एक स्पेशल डेवलप्ड बाइक एम्बुलेंस जिसका नाम रक्षिता रखा गया है उसको लॉन्च किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया जो पद्म विभूषण अवार्डी हैं 2021 में, सॉरी यहाँ पे पद्म भूषण नहीं पद्म विभूषण आएगा, जिनका नाम है श्री एस पी बाला सुब्रमण्यम, उनको किस फील्ड के लिए 2021 में पद्म विभूषण अवार्ड किया गया है? तो वैसे तो टोटल सात पद्म विभूषण के अवार्ड दिए गए हैं, जिनमें से जो दो दिए गए हैं वो आर्ट के फील्ड में दिए गए। एक दिया गया है श्री एस पी बाला सुब्रमण्यम जी को, जो कि काफ़ी नॉन म्यूजिशियन है, जिनकी सितंबर 2020 में डेथ हो गई थी। उनको पोस्ट थॉमसली ये अवार्ड दिया गया जो बेसिकली तमिलनाडु को बिलोंग करते हैं। और उनके अलावा एक उड़ीसा के हैं जो काफ़ी एमिनेंट स्कल्पचर हैं जिनका नाम है सुदर्शन साहू। बेसिकली जो सुदर्शन क्राफ्ट म्यूजियम जो है उसको डेवलप करने के लिए उनको काफ़ी ज़्यादा जाना जाता है, तो उसके लिए उनको आर्ट के फील्ड में 2021 में जो पद्म विभूषण अवार्ड है वो अवार्ड किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा कि किस कंट्री के द्वारा जो 2026, 2026 तक मून पे जो फर्स्ट न्यूक्लियर रिएक्टर है उसको पहुंचाने की प्लानिंग की गई है। तो यूएसए जो है उसके द्वारा ये रिसेंटली अनाउंसमेंट की गई कि 2026 तक यूएसए है फर्स्ट न्यूक्लियर रिएक्टर को मून पे पहुंचाएगा। तो यहाँ पे जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे बेसिकली पूछा गया कि जो इंडिया की फर्स्ट लिथियम रिफाइनरी होगी उसको किस स्टेट में, मध्य प्रदेश, गुजरात, तेलंगाना, राजस्थान, इनमें से किस स्टेट में सेटअप किया जाएगा। तो इंडिया की जो फर्स्ट लिथियम रिफाइनरी होगी उसको गुजरात में सेटअप किया जाएगा, जिससे कि इंडिया के जो इलेक्ट्रिफिकेशन, ट्रांसपोर्ट का जो इलेक्ट्रिफिकेशन होता है उस सब के एफर्ट्स को इम्प्रूव किया जा सके। इसमें बेसिकली जो लिथियम ओर है, लिथियम ओर जो होती है उससे बैटरी ग्रेड का मटेरियल को प्रोड्यूस किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया जो इंडिया का first hot air balloon safari जो है एक टाइगर रिजर्व्स में इसको शुरू किया गया है। तो यहाँ पे ये जो टाइगर रिजर्व है किस स्टेट में लोकेटेड है। तो इंडिया का जो first hot air balloon safari है इसको 25 जनवरी 2021 को मध्य प्रदेश का जो वर्ल्ड फेमस टाइगर रिजर्व है जिसका नाम है बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व, वहाँ पे इसको लॉन्च किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली तमिलनाडु के एक रिसेंट स्टेप के बारे में पूछा गया कि अभी रिसेंटली एक जगह को तमिलनाडु के द्वारा तमिलनाडु का जो अड़तीसवां डिस्ट्रिक्ट है उसके रूप में इनॉग्रेट किया गया, तो वो जगह कौन सी है। तो अभी रिसेंटली तमिलनाडु के जो करंट चीफ मिनिस्टर हैं के पलानीस्वामी, उनके द्वारा जो मयिलादुथुराई जगह है उसको तमिलनाडु का अड़तीसवें डिस्ट्रिक्ट के रूप में इनॉग्रेट किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया जो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है इंडिया का जो कि 2021 में हुआ था, इक्यावनवा इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, उसको किस स्टेट के द्वारा होस्ट किया गया था। ये बेसिकली 16 से 24 जनवरी के बीच के पीरियड में हुआ था, जिसको कि जो गोवा स्टेट है उसके द्वारा होस्ट किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे एक डील के बारे में पूछा गया जो इंडिया और एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है उन दोनों के द्वारा 231 मिलियन डॉलर का एक लोन अग्रीमेंट साइन हुआ था, जिससे कि 120 मेगावाट का एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट जो है उसको किसी एक स्टेट में कंस्ट्रक्ट किया जा सके। तो यहाँ पे किस स्टेट में इस हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट को कंस्ट्रक्शन की बात की गई थी? तो ये जो असम है, असम का जो रीजन है या फिर जो नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन है, वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी को बूस्ट करने के लिए इस मेगा प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया गया था। इसके बारे में ये एग्रीमेंट जो है एक 231 मिलियन डॉलर के लोन का ये एडीबी के साथ में इंडिया के द्वारा साइन किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया कि जो फोर्डो फ्यूल एनरिचमेंट प्लांट है, किसी एक कंट्री का एक प्लांट है, वहाँ पे उस कंट्री के द्वारा जो यूरेनियम है उसको 20% की प्योरिटी तक एनरिच करने का जो प्लान है, प्रोसेस जो है वो स्टार्ट किया गया है। तो अभी रिसेंटली ये किस कंट्री के द्वारा स्टेप ली गई है? तो अभी रिसेंटली जो ईरान है उसके द्वारा ये स्टार्ट किया गया है जो यूरेनियम है उसको 20% की प्योरिटी तक जो फोर्डो फ्यूल एनरिचमेंट प्लांट है वहाँ पे एनरिच किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये पूछा गया कि कई सैकड़ों जो विंटर माइग्रेटरी बर्ड्स इंडिया में आते हैं उनकी डेथ हो गई थी। जो इंडिया की एक रामसर साइट है वहाँ पे ये हॉरेंडस इवेंट हुआ था। तो यहाँ पे बेसिकली उस साइट के बारे में पूछा गया है। तो जो ये पोंग डैम लेक है जो कि हिमाचल प्रदेश में लोकेटेड है, वहाँ पे हंड्रेड्स ऑफ जो विंटर माइग्रेटरी बर्ड्स थे वो सब वहाँ पे उनकी डेथ पाई गई थी, वो मरे हुए वहाँ पे पाए गए थे। उसका कोई स्पेसिफिक रीजन भी नहीं पता चला था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि जो डिजीज़ एक्स है, ठीक है, जो कि काफ़ी डेंजरस और डेडली डिजीज़ है, इसको रिसेंटली का किस कंट्री में डिस्कवर किया गया है? तो अभी रिसेंटली कुछ साइंटिस्ट के द्वारा जो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो है या फिर जिसको कोंगो लोकतांत्रिक गणराज्य बोलते हैं, वहाँ पे इसको डिस्कवर किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये पूछा गया किस स्टेट के द्वारा अभी रिसेंटली जो लॉन्च पैड की स्कीम है उसको लागू किया गया, उसको चालू किया गया है। तो अभी रिसेंटली जो मध्य प्रदेश की स्टेट गवर्नमेंट है उसके द्वारा लॉन्च पैड की जो स्कीम है, जिससे कि जो यंग बॉयज़ और गर्ल्स होते हैं उन सबको चाइल्ड केयर की हेल्प प्रोवाइड कराई जा सके, इस बेसिस पे जो मध्य प्रदेश की स्टेट गवर्नमेंट है उसके द्वारा लॉन्च पैड स्कीम को शुरू किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे पूछा गया जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके द्वारा अभी रिसेंटली ये डिसाइड किया गया कि कमेटी बनाई जाए जिससे कि किसी एक एरिया जो है वहाँ की लैंग्वेज, कल्चर और लैंड को प्रोटेक्ट किया जा सके। तो यहाँ पे किस एरिया के बारे में बात की जा रही है? तो नई जो यूनियन टेरिटरी बनी जिसका नाम है लद्दाख, वहाँ के लैंग्वेज, कल्चर और लैंड को प्रोटेक्ट करने के लिए सेंटर के द्वारा एक कमेटी फॉर्म करने का डिसीजन लिया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है इस सेगमेंट का, जिसमें बेसिकली ये पूछा गया कि जो जस्टिस हिमा कोहली हैं अभी उनके द्वारा किस स्टेट के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली गई है और वो स्टेट की फर्स्ट वुमन चीफ जस्टिस बनी है। तो अभी रिसेंटली जो जस्टिस हिमा कोहली है उनके द्वारा जो तेलंगाना का हाई कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली गई और वो फर्स्ट वुमन चीफ जस्टिस बनी है तेलंगाना के हाई कोर्ट की। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। ओके, तो यही थे कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो कि January 2021 के current affairs से रिलेटेड थे। सो आज के लिए बस इतना ही। Hopefully you guys find it useful and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.